हनुमान जी को कलयुग का जीवित देवता कहा जाता है। भगवान हनुमान आज भी जिंदा हैं, इस बात को बताने की ज़रूरत नहीं है कि भगवान हनुमान अमर थे। हिंदू धार्मिक ग्रंथों में सभी देवी देवताओं के स्वर्ग में वापस जाने की कहानियाँ देखने और सुनने को मिलती हैं। शेष रहते हैं हनुमान जी। किसी भी ग्रंथ में हनुमान जी के मरने और स्वर्ग में जाने की बात देखने को नहीं मिलती है। कुछ महान लोगों ने उनके दर्शन करने की भी बात कही है, जिसमें तुलसीदास जी, स्वामी रामदास जी जैसे महापुरुष आते हैं। जब भगवान राम ने अपना मानव शरीर छोड़ दिया था तो हनुमान अयोध्या छोड़कर भगवान राम की याद में श्रीलंका के जंगलों में pendru parvat पर चले गए। यहाँ के लोगों ने हनुमान जी की बहुत सेवा की। उनकी भक्ति और सेवा से खुश होकर उन्हें यह वचन दिया कि वह हर इकतालीस साल बाद उनके कबीले में रहने के लिए साथ में आया करेंगे। आपको बता दें कि मातंग एक ऐसी जाति है जो श्रीलंका के अन्य कबीलों से बिल्कुल अलग है और इसी कबीले के साथ हनुमान जी इकतालीस साल तक रहे थे। इनकी संख्या बेहद कम है। सेतु संगठन के अनुसार मातंग समुदाय का इतिहास रामायण काल से है। हनुमान जी को वरदान था कि उनकी मृत्यु कभी नहीं होगी। सेतु संगठन के अनुसार हनुमान जी आज भी जिंदा हैं और हिमालय के जंगलों में रहते हैं। हनुमान जी 17 मई 2014 को इन लोगों से मिलने आए थे। अब वह ठीक इकतालीस साल बाद यानी 2055 में इनसे मिलने फिर से आएंगे। अब मैं आपको बताऊंगी मानसरोवर की गुफाओं में देखे गए हनुमान जी और कैमरे में कैद उनकी दुर्लभ तस्वीर के बारे में। आज मैं आपको हनुमान जी की उस दुर्लभ तस्वीर के बारे में बताने जा रही हूँ। हालांकि जिसने वह तस्वीर ली उसकी वहीं मृत्यु हो गई। इस घटना के बारे में कहा जाता है कि तीन दोस्त मानसरोवर की यात्रा के लिए अपने घर से निकले थे। इनमें से एक हनुमान जी का बहुत बड़ा भक्त था। वह हनुमान जी की बहुत पूजा किया करता था। उसमें इस बात को जानने की बहुत जिज्ञासा थी कि हनुमान जी का असली स्वरूप कैसा है। उसकी मानसरोवर की यात्रा ही हनुमान जी की खोज थी। कई दिनों की यात्रा के बाद वह मानसरोवर तालाब के पास पहुँचे। उनमें से एक को एक लंगूर की आकृति दिखी जो बहुत ही तेज़ी से हिमालय की पहाड़ियों की तरफ जा रही थी, किंतु तीनों दोस्त वहां पहुंच नहीं पाए। उसके बाद उन्होंने पहाड़ों और गुफाओं में हनुमान जी को ढूंढने की यात्रा शुरू कर दी। वहीं हनुमान जी की खोज में हनुमान भक्त को एक गुफा से आती हुई रोशनी दिखाई दी। वह उस रोशनी का पीछा करते हुए वहां गुफा में पहुंचा, अपना कैमरा निकाला और फोटो खींची। बताया जाता है कि फ़ोटो खींचने के बाद लड़के के प्राण उसके शरीर से उसी समय निकल गए। इसके बाद उसे अस्पताल ले जाया गया, लेकिन डॉक्टरों के लिए भी यह मौत रहस्यमयी थी। इसके बाद उसके दोस्तों ने फ़ोटो का रोल निकलवाया और तस्वीर निकलवाई।
उसके बाद वह तस्वीर सामने आई। इस फोटो में वह एक ग्रंथ पढ़ रहे हैं और वह ग्रंथ कोई और नहीं बल्कि रामायण ही है। अगला आता है हनुमान जी के पैरों के निशान। धरती पर हनुमान जी के अस्तित्व को लेकर अलग-अलग तर्क दिए जाते हैं। सतयुग से उनकी धरती पर होने के कई प्रमाण मिले हैं। ऐसी कई जगह हैं जहां उनके पैरों के निशान पाए गए हैं। हैरानी की बात तो यह है कि कई वैज्ञानिकों ने उनके पैरों की जांच की है और यह पता चला है कि इनमें से कई पैरों के निशान तो कलयुग के समय के ही हैं। आइए अब देखते हैं उनके पैरों के निशान। धार्मिक ग्रंथों के अनुसार साउथ अफ्रीका में भी उनके 200 साल पुराने पैरों के निशान मिले हैं। मलेशिया के पेनांग में भी हनुमान जी के चरणों के निशान पाए गए हैं। यहाँ हनुमान जी के पैरों को छोटे से मंदिर में रखा गया है। मंदिर में आने वाले भक्त चरणों में सिक्के चढ़ाते हैं। यह पैर के निशान कोई पुराने नहीं हैं बल्कि अभी के नज़र आते हैं और इसी से साबित होता है कि हनुमान जी हमारे बीच इस धरती पर मौजूद हैं। बोलो बजरंग बली हनुमान जी की जय। हनुमान जी को मानते हैं तो कमेंट में जय श्री हनुमान अवश्य लिखिएगा। हनुमान जी का महाभारत काल में होना दर्शाता है कि वे आज भी जीवित हैं। जैसा कि आप जानते ही हैं कि रामायण हनुमान जी के बिना पूरी नहीं हो सकती थी। त्रेता युग के रामायण काल में जन्मे हनुमान जी सैकड़ों साल बाद द्वापर युग के महाभारत काल में भी जिंदा थे। इनके अस्तित्व को हम त्रेता युग से जानते हैं। कहा जाता है कि महाभारत की लड़ाई से पहले हनुमान जी पांडवों से मिलने आए थे। द्वापर युग में हनुमान जी भीम की परीक्षा लेते हैं। महाभारत में एक प्रसंग है कि एक बार द्रौपदी ने भीम से कहा कि उसे सौगंधी का फूल चाहिए और भीम उस फूल को ढूंढने के लिए चल दिए। तभी उनके रास्ते में एक बड़ा सा वृद्ध वानर लेटा हुआ था। यह देखकर भीम ने वानर से कहा कि वह अपनी पूंछ हटा ले ताकि उन्हें निकलने का रास्ता मिल जाए। इस पर वानर ने कहा कि वह बहुत वृद्ध है, वह अपनी पूंछ हटा नहीं सकते। तब भीम ने उस वृद्ध वानर की पूंछ हटाने के लिए पूरी ताकत लगा दी, लेकिन पूंछ जरा सी भी नहीं हिली। तब भीम को एहसास हुआ कि यह कोई साधारण वानर नहीं है। भीम ने उनसे पूछा कि आप कौन हैं? तब हनुमान जी अपने असली रूप में आए। कुरुक्षेत्र के अंतिम दिन भी श्री कृष्ण जी ने अर्जुन को रथ से उतरने को कहा। उसके बाद कृष्ण रथ से स्वयं भी उतरे। कृष्ण जी ने हनुमान जी को धन्यवाद किया कि उन्होंने उनकी रक्षा की, लेकिन जैसे ही हनुमान जी अर्जुन के रथ से उतरकर आए वैसे ही रथ में आग लग गई। यह देखकर अर्जुन हैरान रह गए और श्री कृष्ण ने उन्हें बताया कि कैसे हनुमान जी ने दिव्य अस्त्रों से उनकी रक्षा की है।
वह रथ की ध्वजा पताका पर भी विद्यमान थे। इस प्रकार वह रथ के ऊपर बैठकर भी हमारी रक्षा कर रहे थे। तो इन्हीं सभी से पता चलता है कि हनुमान जी रामायण में ही नहीं, महाभारत के भी एक महत्वपूर्ण किरदार थे। कहने का तात्पर्य यह है कि हनुमान जी त्रेता युग में 120 लाख सालों से जीवित थे। उसके बाद भी द्वापर युग जो 8.6 यानी 8.6 लाख का होता है, उसमें भी वह जीवित थे। और आज भी की युग जो कलयुग कहलाता है, उसमें भी 4.3 लाख ईयर्स यानी 4.3 लाख साल का जो होता है, उसमें भी वह 5000 साल बीत चुके हैं और आज भी हनुमान जी जीवित हैं। तो दोस्तों, ये कहना बिल्कुल भी गलत नहीं है कि इस काल यानी कलयुग में भी हनुमान जी के जीवित होने के बहुत प्रमाण मिलते हैं। उन्हें वरदान प्राप्त था अमरता का। और वैसे भी हनुमान जी के भक्तों को किसी प्रमाण की ज़रूरत नहीं।